नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel GYANGANGA ALOK पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सेवानिवृत्ति के अवसर पर एम्प्लॉय अपना e-pension kulak अपने लॉगिन आईडी और पासवर्ड से किस प्रकार से एचओ को फॉरवर्ड करेंगे, उसकी संपूर्ण प्रक्रिया इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। वीडियो में आप अंत तक बने रहें। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना न भूलें, क्योंकि इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियो मैं लेकर आता रहता हूं और आपकी समस्याओं का समाधान करता रहता हूं। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। इसके लिए कर्मचारी को IFPMS की वेबसाइट पर जाकर ऑप्शन जो उपलब्ध है ई पेंशन का, वहां पर आपको लॉगिन के लिए बटन प्रेस करना है ई पेंशन का। वहां सबसे पहले आपको आपकी पे मैनेजर आईडी, जो भी कर्मचारी सेवानिवृत्त हो रहा है उसकी पे मैनेजर आईडी और उनका पासवर्ड, पे मैनेजर का पासवर्ड यहाँ इंसर्ट करके कैप्चा कोड इंसर्ट करना है और लॉगिन बटन को प्रेस कर देना है। जैसे ही हम एम्प्लॉय के डैशबोर्ड पर पहुंचेंगे, हमें उसकी प्रोफाइल की डिटेल जो कि उसकी पे मैनेजर पर अपडेटेड है, पे मैनेजर पर जो भी डिटेल उन्होंने डाल रखी है वो डिटेल आपको यहाँ प्रदर्शित होने लग जाएगी। मैं आपको एक एक डिटेल दिखा देता हूँ। यहाँ पर कर्मचारी का नाम आ जाएगा, सेवानिवृत्त होने वाले कर्मचारी का। यहाँ पर उनके पिता का नाम आ जाएगा और यहाँ पर डिपार्टमेंट का नाम आ जाएगा। ध्यान रखिए, जिन कॉलम्स में रेड स्टार लगा हुआ है उन कॉलमों की प्रविष्टि अनिवार्य है, उसके बिना आप सेव न करें। जैसे यहाँ पर रिलीजन का कॉलम है, उसके ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा स्टार मार्क लगा हुआ है, इसलिए ये प्रविष्टि अनिवार्य है। हाइट वाली प्रविष्टि में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कोई भी चिन्ह नहीं लगा हुआ है, स्टार मार्क नहीं लगा हुआ है, इसलिए इस प्रकार की प्रविष्टियाँ अनिवार्य नहीं है। लेकिन अनिवार्य प्रविष्टियों को आपको अवश्य रूप से भरना है। यदि वो पे मैनेजर पर अपडेटेड नहीं है तो आप यहाँ से भी अपडेट कर सकते हैं अनिवार्य प्रविष्टियों को।
इसके अलावा जैसे मैं यहाँ हाइट अपडेट करना चाहूँ तो यहाँ से अपडेट कर सकता हूँ। आइडेंटिफिकेशन मार्क, शरीर पर ऐसा निशान जिसकी प्रविष्टि आपके सर्विस बुक में की गई हो कि कर्मचारी के शरीर पर ये निशान है, उसकी प्रविष्टि यहाँ पर आपको करनी है। अगर सर्विस बुक में ऐसा कोई निशान नहीं दिया हुआ है तो आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। सर्विस बुक को एक बार देखें आप और उसके बाद यहाँ पर उसकी प्रविष्टि करें। नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पर आधार नंबर की डिटेल मिल जाएगी जो कि पे मैनेजर पर डली हुई है। ये मैंने ब्लर कर रखा है क्योंकि पर्सनल नंबर होने के कारण से। और यहाँ पर आपको पैन नंबर मिल जाएगा कर्मचारी का, जो कि मैंने ब्लर कर रखा है क्योंकि पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, इसलिए इसको हाइड किया है मैंने। यहाँ पर डेजिग्नेशन मिल जाएगा भरा हुआ, आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ मिल जाएगी कर्मचारी की, ज्वाइनिंग डेट मिल जाएगी और रिटायरमेंट की तिथि मिल जाएगी। नीचे आते हैं तो आपको कम्यूटेशन शेयर इन परसेंटेज दिखाई देगा जो कि तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट दिखा रहा है। ये डिपेंड करता है कि कर्मचारी किस कैटेगरी में आते हैं। यदि कर्मचारी स्टेट कर्मचारी हैं तो तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट आएगा। मैं देखिए यहाँ चेंज करूँगा, सेंटर करता हूँ तो यहाँ अपने आप चालीस परसेंट आ जाता है। यहाँ पर यदि फोर्थ क्लास है तो तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट आ जाता है। और यहाँ पर एक्स सर्विसमैन है तो भी तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट आता है। तो ये आपको सेलेक्ट करना है कर्मचारी किस कैटेगरी के हैं, उसके अनुसार से ही कम्यूटेशन का शेयर आता है। जब ये सभी डिटेल को आप चेक कर लें, whether you subscribe of work charge employee contribution provident fund CPF scheme yes और नो, तो ये नो है। री एम्प्लॉयमेंट नो है। ऑप्ट फॉर कम्यूटेशन, क्या आप कम्यूटेशन लेना चाहते हैं, तो यस और नो सेलेक्ट करना है। जब यस सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर शेयर आपको दिखाई देगा और नो सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ से शेयर दिखाई नहीं देगा। ये सब करने के बाद आपको save and proceed for family detail पर क्लिक करना है। आपसे पूछेगा are you sure to proceed family entry, आपको यस बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे आप प्रोफाइल के अगले section family detail and nomination वाले टैब में पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आपको चार प्रविष्टियां करनी है, तीन प्रविष्टियां करनी है। पहला है detail of family form number तीन, दूसरा है nomination of arrear and commutation pension form number A five और तीसरा है नॉमिनेशन फॉर ग्रेजुटी शेयर एक और दो। इन तीनों टैब्स को भरने के बाद यहाँ से जो फॉर्म जनरेट होंगे उसका प्रीव्यू आप इस अंतिम टैब से देख सकते हैं।
अब आपको पहला फॉर्म भरना है, detail of family form number तीन, जो कि पहले अपने आप खुला हुआ मिलेगा। यहाँ आपको कर्मचारी के पूरी फैमिली डिटेल दिखाई देगी जो कि पे मैनेजर पर अपडेटेड है। यहाँ उनकी पत्नी का नाम है। यदि नहीं है तो आप यहाँ से भी प्रविष्टि करवा सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा अभी कैसे करनी है। ये उनके पुत्र और पुत्रियों की प्रविष्टियां हैं, दिखाई दे रहा होगा आपको। ये उनके रिलेशन दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर, और उनका मैरिटल स्टेटस भी दिखाई दे रहा है कि मैरिड हैं या अनमेरिड हैं, और एड्रेस सभी का आपको यहाँ प्रदर्शित हो रहा है। इनमें यदि कोई त्रुटि है तो आप एडिट बटन से क्लिक करके इसको एडिट या डिलीट या एडिट कर सकते हैं। डिलीट करना चाहें डिलीट भी कर सकते हैं, और एडिट करना चाहें यानी संशोधन करना चाहते हैं किसी प्रविष्टि के अंदर तो आप एडिट बटन से संशोधन भी कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर पे मैनेजर पर फैमिली डिटेल अपडेटेड नहीं है तो यहाँ पर भी फैमिली डिटेल नहीं आएगी। तो आप उस कंडीशन में यहाँ से फैमिली डिटेल की प्रविष्टि कर सकते हैं। यहाँ से आप टाइटल सेलेक्ट कर लें, यहाँ उनके नाम की प्रविष्टि कर दें जो भी आप नाम प्रविष्ट करना चाहते हैं। यहाँ से आप डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से उनका सेक्स सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से रिलेशन सेलेक्ट कर सकते हैं, मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई डिसऑर्डर है तो वो सेलेक्ट कर सकते हैं यस और नो में, और यहाँ पर एड्रेस की प्रविष्टि करवा सकते हैं। एड्रेस की प्रविष्टि करवाने के बाद में जब आप ऐड बटन पर क्लिक करेंगे तो वो प्रविष्टि यहाँ पर नीचे आकर सेव हो जाएगी। तो यहाँ जो भी फैमिली डिटेल दी गई है मैंने चेक कर लिया है, बिल्कुल सही है। और अब मैं अगली प्रविष्टि जो कि nomination for arrear and commutation pension है, इसके लिए save and proceed for pension arrear nominee पर क्लिक करूंगा। जैसे हम नॉमिनेशन ऑफ एरियर वाले ऑप्शन पर पहुंचते हैं वहां हमें वही फैमिली डिटेल दिखाई देगी जो कि हमने पहले प्रविष्टि की है। लेकिन यहाँ पर एक नया कॉलम आपको मिलेगा पेंशन एरियर, जो जिसको कि आपको ध्यान देना है। अन्य प्रविष्टियां पुरानी ही होंगी। यहाँ पर एक तो ऑप्शन दिखाई देगा पेंशन एरियर का, आपको दिखाई दे रहा है, और दूसरा ऑप्शन दिखाई देगा अल्टरनेट नॉमिनी शेयर का। बाकी अन्य इसके अलावा तीसरा जो अलग से ऑप्शन दिखाई देगा वो ये है commutation contingency happening of which nomination shall be become invalid, यानी किस कंडीशन में आपके द्वारा किया गया नॉमिनेशन इनवैलिड हो जाएगा, ये ऑप्शन आपको मिलेंगे। आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ।
फैमिली डिटेल पहले से दी हुई है। आपको जो इनका स्पाउस है बाय डिफ़ॉल्ट उसको पेंशन एरियर का 100% देना है। अगर मान लीजिए यहाँ गलत है तो आप यहाँ से एडिट बटन पर क्लिक करके उसको चेंज कर सकते हैं। आप कोई भी परसेंटेज चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं और सेव बटन को आप प्रेस कर दें। तो जैसे आप सेव बटन को प्रेस करेंगे यहाँ पर परसेंटेज एरियर आ गया। अल्टरनेट नॉमिनी, अब पत्नी को यानी स्पाउस को आपने 100% एरियर दे दिया, लेकिन इन केस ऑफ डेथ, यहाँ मैंने लिखा सेलेक्ट किया यहाँ से ऑप्शन, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ बहुत सारे ऑप्शन हैं, death, remarriage, appointment, alternate age, hold, pension, जो भी है। तो डेथ की कंडीशन में अगर पत्नी, जो कार्मिक की पत्नी है, इनकी भी डेथ हो जाती है, उस कंडीशन में आप ये राशि किसको देना चाहते हैं तो उसके लिए अल्टरनेट नॉमिनी का ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना होगा। तो अल्टरनेट नॉमिनी हमने इनके पुत्र को बना दिया है और उनको भी 100% राशि दे दी है। और यहाँ पर <clears throat> आप चाहें कि भाई अन्य को भी बांटना है तो यहाँ से 100 से कम कर 50% इसको, 50% इसको कर सकते हैं, ये आपकी इच्छा है। और ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि ये नॉमिनेशन कब कैंसिल हो, तो यहाँ पर एनी अदर सेलेक्ट करके इसको आप सेव कर सकते हैं। सेव कर दिया तो यहाँ आपका जो कार्य था वो पूरा हो चुका। हमने नॉमिनी भी बना दिया, नॉमिनी की डेथ के केस में अल्टरनेट नॉमिनी को 100% शेयर दे दिया। हमारा यहाँ का कार्य खत्म हो गया। अब हमें save and proceed for gratuity arrear nominee पर क्लिक करना है। जैसे ही हम नॉमिनी फॉर ग्रेजुटी पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने वही फैमिली डिटेल वापस ओपन हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर पिछली बार तो हमने पेंशन एरियर के बारे में देखा था, अब यहाँ पर ग्रेजुटी एरियर के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ दो ऑप्शन नए हैं वापस, ग्रेजुटी एरियर और alternate nominee for gratuity arrear. इनको सेलेक्ट करना है और सेव कर देना है। यहाँ आप देख रहे हैं कि पत्नी को हमने 100% ग्रेजुटी एरियर दे रखा है, लेकिन जब एडिट करके यहाँ पर अल्टरनेट नॉमिनी बनाएंगे तो अल्टरनेट नॉमिनी का शेयर यहाँ, ये तो सामान्य नॉमिनी हो गए, अल्टरनेट नॉमिनी वाले को एडिट करेंगे और यहाँ पर अल्टरनेट नॉमिनी को हम 100% या 50% जो भी दो, दो पुत्र हैं तो दोनों को अलग-अलग हम यहाँ पर दे सकते हैं। 50-50% हमने सेव कर दिया, ये देखिए 50% हो गया और यहाँ पर भी हम इनको 50% शेयर दे सकते हैं।
हमारा काम यहाँ पर समाप्त हो गया। हमने मुख्य नॉमिनी इनकी पत्नी को बनाया है, ग्रेजुटी एरियर का उसको 100% दिया है और जो अल्टरनेट नॉमिनी दो बनाए हैं उनको 50-50% शेयर दिया है। यहाँ हमारा कार्य समाप्त हो गया नॉमिनेशन करने का। इसका अगला ऑप्शन आपको मिलता है save and proceed for long term advance, लेकिन उससे पहले यहाँ पर आपको प्रीव्यू करना है, यानी आप यहाँ से फाइल को देख सकते हैं जो आपने तीनों फॉर्म भरे हैं वो। और यहाँ से नहीं देखना चाहते हैं तो आप save and proceed for long term advance पर क्लिक करें, आप आगे पहुँच जाएंगे और यहाँ पर आपको प्रीव्यू दिखाई देगा। जो आपने वहाँ सेव किया उसका प्रीव्यू आपको यहाँ पर दिखाई देगा। ये हमने यहाँ से डाउनलोड किया, ये डाउनलोड नहीं हो रहा है तो move to long term advance पर आपको क्लिक करना है। आर you sure ये कहेगा तो आप यस करें। यहाँ पर आपको आपने कोई एडवांस लोन कर्मचारी ने ले रखा है उसके बारे में सूचनाएं भरनी होती हैं, तो इनके कोई भी लोन नहीं था इसलिए सभी सूचनाएं जीरो जीरो कर दी गई हैं। यदि आपके कोई हो जैसे house building loan, house repair advance loan, conveyance loan, वो सेलेक्ट करें। कितना अमाउंट सैंक्शन हुआ था यहाँ सेलेक्ट करें, कितना अमाउंट आपने पे कर दिया वो सेलेक्ट करें। यहाँ पर अपने आप बैलेंस आ जाएगा। यदि <clears throat> सैंक्शन और पेड अमाउंट बराबर है तो बैलेंस जीरो आ जाएगा, इसका मतलब आपका कोई भी ड्यूज बकाया नहीं है। ये सेव करने के बाद आप save and proceed for address detail पर क्लिक करें। आपसे पूछेगा आर you sure कि आप आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आपको यस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके के बटन को क्लिक करेंगे आपके सामने कर्मचारी का करंट एड्रेस दिखाई देने लग जाएगा। हाउस नंबर पर स्टार मार्क लगा हुआ है, इसका मतलब आप इसको खाली नहीं छोड़ सकते। यदि कोई हाउस नंबर नहीं है तो आप यहाँ पर जीरो जीरो की एंट्री कर दें या कोई भी अल्टरनेट नंबर आप डालना चाहें डाल सकते हैं। यहाँ एड्रेस आ जाएगा, यहाँ पर पिन कोड आ गया, यहाँ डिस्ट्रिक्ट आ गया, यहाँ पर स्टेट आ गया। आप ये देख रहे हैं कि ईमेल के ऑप्शन के ऊपर स्टार मार्क नहीं है, यानी ये फील्ड कंपलसरी नहीं है। आप चाहें तो इसको भर सकते हैं, चाहें तो इसको खाली छोड़ सकते हैं। ये आपको भरा हुआ मिलेगा। अगर पे मैनेजर पर अपडेटेड होता तो यहाँ पे ईमेल एड्रेस भी अपने आप ही आ जाता है। इसका मतलब इनके पे मैनेजर के ऊपर ईमेल एड्रेस अपडेटेड नहीं है। फिर मोबाइल नंबर आपको अपने आप मिलेगा यहाँ से, क्योंकि ये पे मैनेजर पर अपडेटेड है। तो करंट एड्रेस आप चेक कर लें, सही होने की स्थिति में परमानेंट एड्रेस यदि आपका करंट एड्रेस से मैच करता है तो सेम एज करंट एड्रेस पर आप क्लिक कर दें तो आपका परमानेंट और करंट एड्रेस एक जैसा ही हो जाएगा।
यहाँ मैंने चेक बॉक्स पर क्लिक कर दिया है। अब ये करने के बाद save and proceed for department address, यानी आप जिस डिपार्टमेंट में कार्य कर रहे हैं उसका एड्रेस अब आपको भरना है। तो आप अपने डिपार्टमेंट का आईडी आप पर मिल जाएगा, आपको डिपार्टमेंट का नाम आ जाएगा, एड्रेस आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, पिन कोड आ जाएगा। अब यहाँ पर ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर का ऑप्शन रेड मार्क से यानी स्टार मार्क नहीं लगा हुआ है, तो ये कंपलसरी नहीं है। आपके पास उपलब्ध हो तो आप भर सकते हैं, नहीं उपलब्ध है तो इसको आप खाली छोड़ सकते हैं। मेरे केस में भी मेरे पास ये उपलब्ध नहीं है तो मैं इसको खाली छोड़ रहा हूँ। अगर स्टार मार्क होता तो यहाँ पर ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर आपको अवश्य डालने होते। Save and proceed for bank detail पर आपको क्लिक करना है, क्योंकि ये प्रविष्टि पूरी हो चुकी है, बिल्कुल सही है। एम्प्लॉय की बैंक डिटेल की जो डिटेल आएगी उसमें आपको ट्रेजरी का नाम सेलेक्ट करना है, जो भी ट्रेजरी है वो सेलेक्ट कर लिया। सब ट्रेजरी सेलेक्ट करनी है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, आपका बैंक का नाम सेलेक्ट करना है। ये अगर आपके पे मैनेजर पर अपडेटेड है तो अपने आप आपको प्रीफिल्ड मिलेंगी, नहीं है तो आपको ये सब सेलेक्ट करना होगा। ब्रांच नेम आपको सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर अकाउंट नंबर आपको भरा हुआ मिलेगा यदि आपके पे मैनेजर पर उपलब्ध है तो। तो पे मैनेजर पर सबका अकाउंट नंबर होता है, इसलिए ये चीज़ अपने आप ही आपको भरी हुई मिलेगी। फिर यहाँ पर जो दो विटनेस हैं उनकी सूचना आपको भरनी है। जो भी दो विटनेस हैं, जैसे पहला विटनेस ये है, उनकी सूचना, उनका एड्रेस, उनकी डिस्ट्रिक्ट, राजस्थान, और यहाँ पर उनका मोबाइल नंबर आपको भरना है। तो ये मैंने हाइड कर रखा है मोबाइल नंबर पर्सनल इन्फॉर्मेशन होने के कारण से। और यहाँ दूसरे विटनेस की सूचना आपको भरनी है, उनका भी मोबाइल नंबर आपको यहाँ भरना है, जो कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन होने के कारण मैंने हाइड कर रखा है। और उनका नाम आ गया, उनका एड्रेस आ गया। तो ये सब भरने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट और पर क्लिक करना है, जो कि अब, अब अंतिम पड़ाव आ चुका है जहां पर हम डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपसे पूछेगा are you sure want to proceed for document upload, आपको यस पर क्लिक कर देना है। हम यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोडेशन वाले सेक्शन में आप पहुँचे हैं। यहाँ आपको दिखाई दे रहा है मैंने अधिकांश डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए हैं, लेकिन कैसे अपलोड करेंगे वो प्रक्रिया मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। आप देख रहे होंगे यहाँ पर कुछ पट्टियाँ बिल्कुल हल्की नीली हैं, कुछ गहरी नीली हैं। जो गहरी नीली है यहाँ पर गहरी नीली इसलिए है कि आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं, और जो हल्की नीली है यहाँ पर ऑलरेडी आपने अपलोड कर दिया है। तो मैंने सभी डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए हैं, क्योंकि अगर एक एक डॉक्यूमेंट अपलोड करके दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करके यहाँ दिखा देता हूँ। यहाँ हमने अदर डॉक्यूमेंट अगर मान लीजिए कोई अपलोड करना है तो यहाँ से हमने सेलेक्ट किया, तो जहाँ पर भी वो अदर डॉक्यूमेंट आपका रखा हुआ है उस डॉक्यूमेंट को आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने आ, कोई ये डॉक्यूमेंट ले लिया और इसको अपलोड करना है तो ये अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद यहाँ पर आपको प्रदर्शित होने लग जाएगा। दिख रहा होगा आपको यहाँ आ चुका है। और यहाँ अब ये ब्लू पट्टी थी वो लाइट ब्लू हो गई है, डार्क ब्लू से लाइट ब्लू हो गई है। तो ये अपलोडेशन की प्रक्रिया है। और जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है, मैं यहाँ इसको डिलीट कर देता हूँ क्योंकि मुझे ये अपलोड नहीं करना है, आपको केवल दिखाने के लिए मैंने अपलोड किया है, तो मैंने इसको यहाँ से रिमूव कर दिया। यदि आपका भी कोई डॉक्यूमेंट गलती से अपलोड हो गया है तो आप उसको रिमूव कर सकते हैं। जो भी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने थे वो आपने अपलोड कर दिए और आपने डॉक्यूमेंट अपलोड सही किए हैं या नहीं, यहाँ व्यू ऑप्शन करके आप इसको चेक कर सकते हैं। जैसे ही व्यू करेंगे आपको वो डॉक्यूमेंट दिखाई देने लग जाएगा। ये एलपीसी है, एलपीसी यहाँ पर इन्होंने साइन कर रखी है और एलपीसी की पूरी डिटेल है। लेकिन आपको बता दूं एलपीसी के साथ में आपको पे मैनेजर की अगर एलपीसी उपलब्ध हो तो वो, और नहीं तो पे मैनेजर की पे स्लिप साथ में अटैच करनी आवश्यक है। तो इसके साथ पे मैनेजर की पे स्लिप भी आपको अटैच करके पीडीएफ बनाकर अपलोड करनी है। यहाँ पर आपको रिटायरमेंट ऑर्डर की कॉपी, ये देखिए रिटायरमेंट ऑर्डर की कॉपी है, ये सही है बिल्कुल। फिर यहाँ पर फॉर्म नंबर सिक्स अपलोड किया हुआ है। यहाँ जो फॉर्म नंबर सिक्स अपलोडेड है उसमें आपको दिखाई देगा डीई फॉर्म नंबर सिक्स। पहले आपको मैं ये बता दूं कि फॉर्म नंबर सिक्स आपको कहाँ से मिलेगा। आप IFPMS की वेबसाइट पर जाएं, यहाँ आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ आपको नीचे आने पर फॉर्म्स का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आपको जितने भी प्रकार के फॉर्म्स हैं वो यहाँ अवेलेबल हैं। आप यहाँ से जो भी फॉर्म आवश्यक है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमें फॉर्म नंबर सिक्स चाहिए तो फॉर्म नंबर सिक्स को हमने डाउनलोड कर लिया। डाउनलोड करेंगे तो ये डाउनलोड होकर आपको आपके डाउनलोड ऑप्शन में प्रदर्शित होने लग जाएगा। और जब इसको हम ओपन करते हैं तो ये फॉर्म नंबर सिक्स का खाली प्रारूप इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। अब मैं आपको इसका भरा भरा हुआ प्रारूप भी दिखा देता हूँ। इसका भरा हुआ प्रारूप ये रहा। इसमें आपको ट्रेजरी का नाम लिखना है, कहाँ जा रहा है ये लेटर। फिर यहाँ पर पेंशनर का नाम, पिता का नाम, एड्रेस वगैरह जो भी आपको भरना है वो सब सारी डिटेल, डिपार्टमेंट का नाम, जो भी इंफॉर्मेशन इसके अंदर मांगी गई है वो फुल फुलफिल करके आपको नीचे सिग्नेचर और नाम लिख लेना है। जब आपको पीपीओ नंबर अलॉट होगा तो वो यहाँ पर प्रदर्शित होगा। तो ये सिक्स नंबर फॉर्म यहाँ पर आपको अपलोड करना है, जो कि मैंने इस केस में कर दिया है। अगला ऑप्शन है no dues for long term advance. जैसा कि जब इनका प्रारूप मैंने भरा था तो इन्होंने कोई किसी प्रकार का लोन नहीं ले रखा है, लॉन्ग टर्म लोन नहीं है, तो इसलिए लॉन्ग टर्म लोन नहीं होने के कारण से नो ड्यूज भी आवश्यक नहीं है। परंतु पहले के कर्मचारियों को लॉन्ग टर्म लोन मिलता था, वो लॉन्ग टर्म जो एजेंसी देती थी वही नो ड्यूज जारी करती थी। मैं आपको पुराने समय के कर्मचारियों का लॉन्ग टर्म लोन दिखा देता हूँ। जैसे ये कौशालय द्वारा जारी होता था नो ड्यूज भी उस समय परिशिष्ट सात के रूप में नो ड्यूज जारी होता था। जिनको मिला है उनका नाम, पता जो भी है, किस प्रकार का लोन लिया है, उसका प्रारूप है, कितना रुपया लिया है वो उसका प्रारूप है, ये मूल और ये जो भी इसमें सूचनाएं हैं। अब यहाँ पर नीचे आप देख रहे हैं कि इनकी कटौतियों का सत्यापन हो गया है, पुनः भुगतान शून्य रुपये है, ब्याज की कटौती शून्य है और कुल राशि भी शून्य है, यानी ये नोटिस जारी किया हुआ है ट्रेजरी के माध्यम से। उनको यही अपलोड करना होता है। लेकिन जिन कर्मचारी की मैं भर रहा हूँ उनको किसी प्रकार से लॉन्ग टर्म लोन नहीं मिला है, लॉन्ग टर्म लोन नहीं मिला है तो उनका नो ड्यूज भी नहीं होगा। तो यहाँ पर हम क्या अपलोड करें, ये एक मुख्य प्रश्न है। तो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं अपने लेटर पैड पर एक नो ड्यूज बनाकर कार्यालय स्तर पर प्रमाण पत्र जारी कर सकते हैं। प्रमाणित किया जाता है कि जो भी कर्मचारी हैं उनका किसी प्रकार का विभागीय ऋण बकाया नहीं है, और ये उस जगह पर अपलोड कर सकते हैं यदि कार्मिक ने कोई लॉन्ग टर्म लोन नहीं ले रखा है। फिर भी यदि नो ड्यूज आपको अपलोड करना है तो ये इस प्रकार से एक प्रारूप बनाकर लेटर पैड पर आप अपलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर वही कॉपी अपलोड कर रहा हूँ। ये देखिए, डेस्कटॉप से मैं वही नो ड्यूज जो संस्था की तरफ से बनाया गया है, क्योंकि इन्होंने कोई लोन नहीं ले रखा है। हमने इसकी फ़ाइल की साइज़ को रिसाइज कर दिया है। रिसाइज होकर ये देखिए अपलोड हो चुकी है और अपलोड होने के बाद में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो व्यू कर सकते हैं। अब व्यू करेंगे तो आपको वो फाइल यहाँ पर दिखाई देगी। ये देखिए, ये अपलोड होकर आ चुकी है। फॉर्म नंबर सिक्स को अपलोड करने के बाद ये अगला ऑप्शन है इफ़ ऑक्यूपाइड गवर्नमेंट अकोमोडेशन. ये यहाँ पर दस्तावेज यानी फॉर्म नंबर सत्ताईस और सत्ताईस ए तभी अपलोड करने हैं जब आपने गवर्नमेंट अकोमोडेशन ले रखा हो, अन्यथा इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। अगर ले रखा है तो सत्ताईस नंबर फॉर्म और सत्ताईस नंबर सत्ताईस ए नंबर का जो फॉर्म है वो आपको बाज़ार से मिलेगा, बाज़ार से परचेज करके आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर जॉइंट फ़ोटो आ गई, वो अपलोड की जा चुकी है, जिसकी, जिसको मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ। ये जॉइंट फ़ोटो आ गई है कर्मचारी की। जब जॉइंट फ़ोटो लग जाती है तो सिंगल फ़ोटो की आवश्यकता नहीं है, इसलिए अब नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको तीन चीज़ मिलती है। सिग्नेचर, पहला है सिग्नेचर ऑफ एम्प्लॉय, एम्प्लॉय का सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड कर दिया गया है, ये देखिए अपलोड कर दिया गया है। और फिर फर्स्ट विटनेस का सिग्नेचर आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार से सेकंड विटनेस का सिग्नेचर भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर आपको अदर डॉक्यूमेंट में आपको क्या लगाना है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। अदर डॉक्यूमेंट के यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है जिसमें आप अपने सर्विस बुक के लास्ट पेज पर एक प्रमाण पत्र अंकित करके लगाएं। उस प्रमाण पत्र का प्रारूप मैं आपको दिखा देता हूं। प्रमाण पत्र है राजस्थान सिविल सेवा पेंशन नियम उन्नीस सौ छियानवे के नियम इक्यासी एक ब पाँच के अनुसार अंतर्गत वरिष्ठ लेखा कर्मी द्वारा जारी प्रमाण पत्र। प्रमाण पत्र में जो भाषा आपको लिखवानी है वो ये है, प्रमाणित किया जाता है कि समय समय पर किए गए वेतन निर्धारण की जांच कर ली गई है एवं अंतिम वेतन जिस पर पेंशन प्रकरण निर्मित किया जाना है वह सही है। यहाँ पर वरिष्ठ लेखाकर्मी अपना हस्ताक्षर और सील अंकित करेंगे। यह प्रारूप आपको, ये प्रमाण पत्र आपको आपका की जो सर्विस बुक है उसके अंतिम पेज पर लेखाकर्मी से प्रमाणित करवा के लगाना है। उसकी फ़ोटो पीडीएफ के रूप में यहाँ पर अपलोड की जानी है अदर डॉक्यूमेंट्स में। तो ये आपको जो लैंग्वेज है मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा, इसका लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब जो दूसरा अदर ऑप्शन है उसमें यदि आप चाहें तो अन्य जो डॉक्यूमेंट हैं जो भी आप महत्वपूर्ण समझते हैं वो अपलोड करें।
ध्यान दीजिए कि लेखाकर्मी द्वारा सत्यापन किए बिना यदि आपने पेंशन केस को फॉरवर्ड कर दिया तो आपके प्रकरण पर ऑब्जेक्शन लग जाएगा। तो ऑब्जेक्शन न लगे इसलिए अपनी सेवा पुस्तिका को प्रमाणित करवाकर उसके अंतिम पेज पर वो प्रमाण पत्र संलग्न करके उसकी फ़ोटो यहाँ पर अपलोड पीडीएफ के रूप में अपलोड करनी है। इसके अलावा यदि आपको कोई हेल्प चाहिए तो यहाँ आपको ऊपर दिखाई दे रहा है कि हेल्प का ऑप्शन, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको सारी डिटेल मालूम चल जाएगी कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और किसको अपलोड करने हैं। इसको आप ओपन कीजिए। यहाँ देखिए एलपीसी कौन-कौन अपलोड कर सकता है, एप्लीकेंट खुद भी अपलोड कर सकता है और डीडीओ भी अपलोड कर सकता है, यानी आपका एचओ भी अपलोड कर सकता है। दोनों के लिए यह सही है। रिटायरमेंट ऑर्डर एप्लीकेंट भी अपलोड कर सकता है और एचओ भी अपलोड कर सकता है। उसका फॉर्मेट भी दिया हुआ है पीडीएफ फॉर्मेट में। एप्लीकेंट सिग्नेचर दोनों ही अपलोड कर सकते हैं, एप्लीकेंट भी और एचओ भी। सिंगल और ज्वाइंट फोटो दोनों ही अपलोड कर सकते हैं। फिर है नो ड्यूज लॉन्ग टर्म, ये भी दोनों ही अपलोड कर सकते हैं। और इन सब का फॉर्मेट है जो दिया हुआ है, फॉर्मेट के अनुसार ही अपलोड करें। जैसे सिग्नेचर और फोटोग्राफ जेपीजी फॉर्म में है, बाकी अन्य जो है वो पीडीएफ फॉर्मेट में है। नो ड्यूज सर्टिफिकेट दोनों अपलोड कर सकते हैं, विटनेस सर्टिफिकेट भी दोनों अपलोड कर सकते हैं। एम्प्लॉय डेथ सर्टिफिकेट, जब एम्प्लॉय मर के मृत्यु हो जाएगी तो एम्प्लॉय खुद अपलोड नहीं कर सकता, इसलिए यहाँ पर नो है, इसको एचओ अपलोड करेगा। सर्विस बुक भी एचओ ही अपलोड करेगा, आपको अपलोड नहीं करनी है। तो अदर डॉक्यूमेंट्स में दोनों ही अपलोड कर सकते हैं। तो आप जो मैंने अभी आपको प्रमाण पत्र बताया वो आप अपलोड कर सकते हैं और आपका एचओ भी उसको अपलोड कर सकता है। ये सब कितने केबी के हैं आप ध्यान रखिए, यहाँ केबी भी दिया हुआ है। ये सभी डॉक्यूमेंट सर्विस बुक के अलावा 150 केबी से अधिक के नहीं होने चाहिए। जब सभी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर देंगे तो अंत में सेव एप्लीकेशन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, please check your entries before final submission, तो आपसे पूछेगा, चेतावनी देगा, आप उसको यस कर दें और यस करेंगे तो अगले स्टेप में आपसे एक बार और कंफर्मेशन के लिए कहकर ये एप्लीकेशन आपके एचओ को फॉरवर्ड हो जाएगी। तो आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप अपना ई पेंशन कुलक स्वयं भर पाएंगे। कोई तकनीकी समस्या आने पर आप मुझे मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं या मुझे मेरे Telegram channel पर संपर्क कर सकते हैं। मेरे Telegram channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद। एक नई जानकारी के साथ फिर मिलूंगा, तब तक के लिए अनुमति चाहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।